नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप। 15 अक्टूबर की शाम चुनाव आयोग के जरिए चुनाव तारीखों को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया। चुनाव आयोग ने महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया। झारखंड में जहां विधानसभा का चुनाव दो चरणों में यानी कि 13 और 20 नवंबर को संपन्न होगा, तो वहीं महाराष्ट्र में एक ही चरण यानी कि 20 नवंबर को मतदान समाप्त हो जाएंगे। महाराष्ट्र में चुनाव तारीखों का ऐलान होने के बाद से ही एक बड़ा कदम महायुति गठबंधन की तरफ से उठाया जा रहा है। आपको बता दें कि सीट शेयरिंग को लेकर अभी तक भारतीय जनता पार्टी, ncp और शिवसेना के बीच में तय नहीं हो पाया है। अब इस आधार पर कहा जा रहा है कि आज दिल्ली रवाना होते हुए मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री अजित पवार रवाना होंगे। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद महायुति में सियासी हलचल तेज हो गई। शिवसेना यानी कि शिंदे गुट और ncp यानी कि अजीत पवार गुट के नेता बीजेपी के साथ सीट बंटवारे को जल्द से जल्द फाइनल करना चाहते हैं। सीएम एकनाथ शिंदे और डिप्टी सीएम अजित पवार आज शाम दिल्ली पहुंच सकते हैं। यहां पर दोनों नेता बीजेपी आलाकमान से सीट बंटवारे के मुद्दे पर बातचीत करते हुए नजर आएंगे। बताया जा रहा है कि ncp के अजित पवार, शिवसेना के एकनाथ शिंदे और भाजपा के देवेंद्र फडणवीस दिल्ली में वरिष्ठ भाजपा नेता और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ बैठक कर सकते हैं। इसके अलावा जेपी नड्डा से भी मुलाकात हो सकती है। बताया जा रहा है कि दिल्ली में बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं के साथ इन दोनों नेताओं की बैठक हो सकती है। दोनों नेता अपनी अपनी पार्टी के लिए सीट और अन्य मुद्दों पर भी बातचीत कर सकते हैं। माना जा रहा है कि बीजेपी 140-150 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। इसके अलावा बात करें तो अजीत पवार गुट भी कम से कम 100 सीटों की मांग करते हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ एकनाथ शिंदे का अगर जिक्र करें तो वो 120 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ना चाहते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी दोनों ही दलों को ज्यादा सीटें नहीं देना चाहती है। अब देखना होगा कि क्या सीट शेयरिंग को लेकर जो फॉर्मूला तय होगा दिल्ली में बुलाई गई बैठक में, क्या इसमें सहमति बनती हुई नजर आएगी या फिर एक बड़ी फूट पड़ती हुई दिखाई दे सकती है।